इस वक्त मैं पार्वती घाट बलकेश्वर पर मौजूद हूँ। आपको बता दें कि यहाँ पर आज अ, अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद की एक विशेष बैठक का आयोजन किया गया था। यहाँ से अ, राजनीतिक भागीदारी की एक मांग उठी है। सभी वैश्य बंधुओं ने अ, इस मंच से जो आह्वान किया है, समाज से क्या कुछ किया है, इसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अ, मेरे साथ में, क्या कुछ कहना चाहेंगे दादा? अ, जो एक बैठक आहूत हुई है यहाँ पर, तो यहाँ यहाँ से क्या कुछ निर्देश?
अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद द्वारा आज जिले के पदाधिकारियों का शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया गया, जिसमें सर्वसम्मति से मांग ये की गई कि राजनीतिक हिस्सेदारी और वैश्य समाज को मिलनी चाहिए 20 प्रतिशत की आबादी, लेकिन उत्तर प्रदेश में 403 विधानसभा क्षेत्रों में मात्र 20 विधायक हैं, जबकि 106 विधानसभा क्षेत्र वैश्य बाहुल हैं। हम लोगों ने मांग रखी है उन वैश्य बाहुल क्षेत्रों से वैश्य समाज के बंधुओं को प्राथमिकता के आधार पर टिकट मिलनी चाहिए। इसी को दृष्टिगत रखते हुए 5 दिसंबर से राजनीतिक अधिकार रथ यात्रा लक्ष्य 2022 5 दिसंबर से मैनपुरी से प्रारंभ हो रही है, जो 12 दिसंबर को आगरा की धरती पर आएगी, जहां हजारों लोगों की भीड़ में हम लोग शंखनाद करेंगे, राजनीतिक हिस्सेदारी और भागीदारी की मांग करेंगे तथा जो उत्पीड़न और शोषण, आर्थिक दोहन वैश्य बंधुओं का हो, होता है, उससे निजात दिलाने का एकमात्र साधन अगर कोई है तो वो है राजनीतिक भागीदारी। जहां हमारे भाग्य का फैसला भगवान के बाद अगर कहीं होता है तो उत्तर प्रदेश की विधानसभा में जहां कानून बनते हैं, उन कानून तभी बनेंगे जब हमारे लोगों की हिस्सेदारी और भागीदारी होगी। इसको दृष्टिगत रखते हुए आज ये ऐतिहासिक प्रस्ताव पारित किया गया।
मैनपुरी में कहाँ कहाँ से लोग एकत्रित?
पूरे प्रदेश भर के लोग वहाँ आएंगे और वहीं से आशीर्वाद देने के लिए रथ यात्रा प्रारंभ की जाएगी।
मुरारीलाल अग्रवाल जी हैं मेरे साथ में आगरा से, क्या कुछ कहना चाहेंगे अ, जिस हिसाब से यहाँ से एक अलख जगाने का काम इस मंच से हुआ है? अ,
आज जिला इकाई का शपथ ग्रहण समारोह है। कल हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का भी शपथ ग्रहण समारोह, यानी कि लगभग दिसंबर में हम तय करेंगे, 11-12 दिसंबर को शपथ ग्रहण समारोह होगा। इसका केवल उद्देश्य हमारे अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद का यही है कि हमें राजनीतिक भागीदारी अधिक से अधिक मिलनी चाहिए। हमारे अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुमंत गुप्ता जी के नेतृत्व में उन्होंने पूरे प्रदेश में, पूरे देश में ये बुगल बजाया है कि हमारी हिस्सेदारी अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि जितनी हमारी भागीदारी है उतनी ही हमारी राजनीति में हिस्सेदारी होनी चाहिए, लेकिन नहीं हो पा रही है। वैश्य समाज का निश्चित रूप से दोहन होता है। हम लोग समझते थे कि और सरकारें आई हैं वो अन्य लोगों की हैं, वैश्यों की नहीं हैं, लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी आई तो ऐसा लगा कि ये सरकार हमारी है, लेकिन निश्चित रूप से हमारा दोहन हुआ। अब हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व ने ये तय कर लिया है कि अब हम लोगों को राजनीति में आकर के अपनी कमान अपनी तरफ से ही संभालनी पड़ेगी, जिससे कि वैश्य समाज का दोहन न हो सके, कोई भी गलत काम न हो सके, कोई भी अधिकारी हम लोगों के ऊपर दबाव न बना सकें, क्योंकि वैश्य समाज इतना सीधा समाज है और सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाला, सबसे ज़्यादा पैसे देने वाला, जीएसटी अगर कोई देता है तो वैश्य समाज देता है, कोई सामाजिक दृष्टि से अगर कोई काम करता है तो वैश्य समाज करता है। आप इसका उदाहरण देख सकते हैं, कितनी धर्मशाला है, कितने कुएं, कितने हॉस्पिटल्स, ये सब वैश्य समाज खोलता है। और जहाँ भी कोई भी आयोजन होता है, चाहे वो सामाजिक हो चाहे वो राजनीतिक हो, सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी वैश्य समाज की होती है। सब लोगों को देते हुए भी जब उसका दोहन होता है, जब उसका उत्पीड़न होता है तो बहुत पीड़ा होती है। तो अब हम सब लोगों ने कमर कस ली है। निश्चित रूप से राजनीतिक भागीदारी लेने के बाद ही हम लोग अब चैन लेंगे और हम अपने उत्पीड़न को स्वयं रोकने का काम करेंगे। धन्यवाद।
बिल्कुल, सुमंत गुप्ता जी के नेतृत्व में वैश्य अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद जो है ने हुंकार भर दिया है और समूचे उत्तर प्रदेश में वैश्य अब सुमंत गुप्ता जी के नेतृत्व में सिर्फ एक ही मांग कर रहा है कि राजनीतिक भागीदारी उनको मिलनी चाहिए। अगर नहीं मिलती है, क्योंकि तन मन और धन देने वाला वैश्य समाज अगर राजनीतिक स्तर पर अगर कोई उपेक्षा करता है तो वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा। और उसी को देखते हुए 5 दिसंबर को एक रैली आरंभ हो रही है जो आगरा में भी होगी। समूचे उत्तर प्रदेश के लोग उसमें जनसैलाब की तरह उमड़ेंगे, ये सुमंत गुप्ता जी का भी कहना है। उम्मीद यही करते हैं कि जो भी राजनीतिक दल हैं वो वैश्य समाज को अब समझेंगे, क्योंकि वो अपनी ताकत दिखा रहे हैं, वो जागरूक हो रहे हैं राजनीतिक भागीदारी को लेकर। कैमरे के पीछे आर एन बघेल, में करतार सिंह बघेल, Arth News.